आज की वीडियो का जो प्रश्न या विषय है वह बड़ा कंफ्यूज करने वाला है, क्योंकि इसमें दो बातें कही गई हैं और दूर से देखने में दोनों ही बातें एक जैसी लग रही हैं। प्रश्न यह है कि योग अभ्यास क्या khali pet karna chahiye या भूखे पेट करना चाहिए। अब सुनने में ऐसा लग रहा है कि khali pet और भूखे पेट दोनों में अंतर क्या है, बात तो एक ही है, परंतु दो अलग-अलग स्थितियां हैं। सबसे पहले यह जान लें कि अभ्यास आपको khali pet करना है, भूखे पेट नहीं करना। अब दोनों में अंतर समझेंगे कि khali pet और भूखे पेट का क्या अर्थ है। khali pet का अर्थ है कि आपने भोजन खाया, लगभग दो ढाई तीन चार घंटे के अंदर वह पच गया भोजन, और अब आपका पेट बिल्कुल हल्का है और अब आप यो-, योग अभ्यास या अन्य कोई भी व्यायाम करने के लिए तैयार हैं। इस स्थिति को हम बोलते हैं khali pet. परंतु भूखे पेट का अर्थ होता है कि आपने भोजन खाया, बहुत समय हो गया भोजन खाए हुए, पाँच सात या आठ दस घंटे हो गए और अब आपको भूख लग रही है, परंतु आप उस भूख को रोककर अभ्यास करने के लिए जा रहे हैं, तो ऐसा ना करें, क्योंकि यदि आप प्राकृतिक वेग को रोककर योग अभ्यास कर रहे हैं, एक तो पहली बात तो कि यदि आपको भूख लग रही है तो इसका अर्थ है कि शरीर को ऊर्जा की या भोजन की आवश्यकता है। शरीर के अंदर, पेट के अंदर अम्ल एसिड तैयार हैं जो भोजन को पचाते हैं। अब जब पेट के अंदर एसिड तैयार हो जाते हैं तो मस्तिष्क में संकेत जाता है और हमें भूख लगने लगती है। अब यदि तो उस प्राकृतिक वेग को आप रोकेंगे तो कहीं ना कहीं वो आपके पेट के अंदर, इंटेस्टाइन्स के अंदर कोई ना कोई समस्या पैदा ज़रूर करेगा। यदि बार-बार आप भूख को रोक रहे हैं और भूख को रोक कर रोज़ योगाभ्यास कर रहे हैं या योगाभ्यास ना भी कर रहे हैं तो भूख को रोक रहे हैं, तो इस स्थिति को हम कहेंगे भूखे पेट के। जब आपको भूख लग रही है और आपने भूख को रोका हुआ है, परंतु khali pet है कि पेट आपका हल्का हो गया है परंतु आपको भूख नहीं लग रही है, तो यह दोनों स्थितियां अलग-अलग हैं। बहुत सारे प्रश्न आते थे कि क्या khali pet अभ्यास करें, कई लोग पूछते थे कि भूखे पेट अभ्यास करें। हालांकि जो लोग भूखे पेट या khali pet प्रश्न पूछते थे उनको भी इन दोनों में अंतर नहीं मालूम था कि वह क्या पूछ रहे हैं। तो इस वीडियो से आज इस चीज़ को क्लियर करने का प्रयास किया गया है कि आपको अभ्यास भूखे पेट नहीं करना है, khali pet करना है, और khali pet भूखे पेट दोनों में क्या अंतर है।